Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी Suji ka halwa, वो भी बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करती हूँ। इसके लिए मैंने एक छोटी कढ़ाई को गरम कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी महीन वाली सूजी। ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम सूजी है। इसे धीमी आंच पर हम अच्छी तरह से भून लेंगे, हल्का गोल्डन कलर आने तक। ये देखिए सूजी में हल्का गोल्डन कलर आ गया है, तो अब हम इसे उतार लेते हैं। अब एक पैन को हमने फिर से गरम किया है और एक कटोरी सूजी है तो आधा कटोरी हमने लिया है देसी घी। तो आधा घी मैं अभी डाल रही हूँ और आधा भी मैं लास्ट में यूज़ करूँगी। अब घी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए उसके बाद मैं इसमें डालूँगी दो हरी इलायची। ये देखिए, ये दो हरी इलायची का मुंह मैंने खोल दिया है, तो इसे भी हम फ्राई होने देते हैं। ये देखिए इलायची फ्राई हो रहे हैं। अब मैं इसमें डालूंगी एक कटोरी चीनी। एक कटोरी सूजी है तो मैं ले रही हूँ एक कटोरी चीनी। चीनी आप चाहें थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम कर सकते हैं। और फिर उसी कटोरी से हमने तीन कटोरी नाप कर पानी डाला। ध्यान रहे आंच को एकदम सिम पे करके पानी डालना, नहीं तो घी जो है वो चटकने लगेंगे। थोड़ा सा मैंने सैफरॉन डाला है, ये हमारे हलवे में बढ़िया सा कलर और साथ में फ्लेवर भी लाएगा। अब आंच को मीडियम कर दें, पानी को अच्छी तरह से बॉयल होने देंगे ताकि चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। ये देखिए इसमें बॉयल आ गए हैं। अब थोड़े से Dry fruits मैं इसमें डाल रही हूँ, थोड़ा किशमिश, थोड़ा काजू, थोड़ा बादाम और थोड़ा नारियल मैंने लिया है। आप अपनी पसंद के जो Dry fruits डालना चाहें डाल दें। इसे भी डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब ये जो सूजी मैंने भून के रखा है मैं उसे डालूँगी। फिर से मैंने आंच को एकदम धीमा कर दिया है और लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करना है पानी में। पानी पूरा गर्म है, सूजी भी हमारा गर्म था, तो इसलिए इसमें बहुत जल्दी बॉयल आने लगेंगे और ये पकना शुरू हो जाएंगे। धीमी आंच पर जब आप इसे पकाएंगे तो आपके हाथों को कोई नुकसान नहीं होगा। तेज़ आंच पे क्या है कि ये बहुत ज़ोर ज़ोर पकने लगेंगे और आपके हाथों में पड़ने का डर होगा। ये देखिए आंच को मैंने एकदम धीमा रखा है, इसमें बॉयल आने लगे हैं और ये पकना शुरू हो गया है। अब देखते ही देखते बहुत जल्द सूजी सारी पानी को ऑब्जर्व कर लेगी। ये देखिए सूजी कितनी अच्छी तरह से पक रहे हैं।
ये सूजी के हलवे का एकदम बेसिक तरीका है जो एक ज़माने से चला आ रहा है, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, पूरी पानी को सूजी ने ऑब्ज़र्व कर लिया है। अब जो घी मैंने रखा था लास्ट में डालने के लिए, इस स्टेज पे मैं वो घी को डाल दूँगी। ये मेरे हलवे में एक अच्छा था अच्छा सा शाइन लाएगा, साथ में बढ़िया सा फ्लेवर भी। अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो मेरे स्टाइल में बनाएं, परफेक्ट हलवा आपका बनकर तैयार होगा।